नमस्कार, आज हम बात करते हैं कि जो LIC में असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर है, जो AAO है, उसके ऑनलाइन पदों पे जो फॉर्म फिलअप हो रही हैं उसकी डिटेल्स हम आज इस फॉर्म में कैसे फिलअप करें वो देंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए। अगर आप यही फॉर्म मोबाइल से फिलअप करना चाहते हैं तो थ्री डॉट पे क्लिक करके आप उसे डेस्कटॉप साइड मोड पे एक्टिवेट कर लीजिएगा, अन्यथा आप ये फॉर्म मोबाइल से नहीं फिलअप कर पाओगे। अगर आप यहाँ पे इसके आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसके बाद आपको यहाँ पे अगर कोई भी ग्रेजुएशन कर रखा है आपने किसी भी स्ट्रीम से, तो आप यहाँ पे ये फॉर्म फिल कर पाएंगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आपकी जो शुरू की डेट है पंद्रह तारीख है और लास्ट डेट है वो इकतीस एक है, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे अगर पहले रजिस्ट्रेशन कर लिया तो आप यहाँ पे यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के कैप्चा कोड डाल के सबमिट करके फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, अन्यथा आप यहाँ पे click here for new registration पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे आपके टेंथ की मार्कशीट के अनुसार आपको यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम है वो मेंशन कर देना है। यहाँ पे आपको वापस से फर्स्ट नेम मेंशन करके आपको यहाँ पे वेरीफाई कर देना है। इसके बाद मिडिल नेम वेरीफाई करना है, यहाँ पे वापस से मिडिल नेम वेरीफाई कर देना है। इसके बाद लास्ट नेम, अगर लास्ट नेम नहीं है तो आप यहाँ पे ब्लैंक छोड़ सकते हैं। इसके बाद आपका यहाँ पे कन्फर्म जो यहाँ पे आपका फुल नेम है वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। जैसे हमने यहाँ पे हमारा जो फर्स्ट नेम है विकास और लास्ट में कुमावत फिलअप किया, वो वैसे ही आपको यहाँ पे फुल नेम आपको यहाँ पे शो हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आना और यहाँ पे अपने जो मोबाइल नंबर है वह रजिस्टर्ड करना चाहते हैं जो इस पोर्टल पे, वो आपको यहाँ पे दर्ज करने हैं। यहाँ पे आपको वापस वेरीफाई कर देना है। यहाँ पर आपको अगर आपके पास अन्य कोई अल्टरनेटर मोबाइल नंबर है किसी से आप संपर्क करना चाहे तो वो यहाँ पे आपको दर्ज करनी है। इसके बाद आपको मेल आईडी आपको यहाँ पे फिलअप करनी है और यहाँ पे आपको कन्फर्म मेल आईडी कर देनी है और कैप्चा कोड डालना है और आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे आपके यूज़र आईडी और पासवर्ड यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको जो अपनी स्कैन फ़ोटो है वो यहाँ पे आपको अपलोड कर लेनी है, वो भी आपकी रिसेंटली होनी चाहिए और बिल्कुल अच्छी तरह से शो हो। अगर आपको यहाँ पे गाइडलाइन नहीं पता है तो आप यहाँ पे इस पर क्लिक करके आप यहाँ पे गाइडलाइन चेक कर सकते हैं कि किस प्रकार से आपकी फ़ोटो अपलोड होगी, ठीक है। अब यहाँ पे आपकी फ़ोटो और सिग्नेचर जैसे ही अपलोड हो जाती हैं तो आपको यहाँ पे चेक मार्क देखने को मिलेगा, उन चेक मार्क पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको साफ साफ notification में दिया है कि जो सिग्नेचर है वो आप कैपिटल और ब्लॉक लेटर्स में नहीं लिख कर सकते हैं, ठीक है। आपको उसके लिए स्मॉल लेटर्स का ही प्रयोग करना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है।
अब यहाँ पर आपको ऊपर ही ऊपर अपनी जो कैटेगरी है, caste category, S C S T जो भी है वो आप यहाँ पे चूज़ कर लीजिए। हम ओ बी सी चूज़ कर लेते हैं। इसके बाद ओके पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको अपनी जो सब कैटेगरी है, जैसे आप ओ बी सी में कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जाट, कुमावत जो भी है वो आपके यहाँ पे कास्ट आपको यहाँ पे फिल कर देनी है। अगर इसके बाद आपको यहाँ पे बोल रहा है कि आप यहाँ पे अगर डिसेबल है यानी कि आप विकलांग है तो आपको यस पे क्लिक कर देना है, अन्यथा आप नो पे क्लिक कर दीजिएगा। हम यहाँ पे नो पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद जैसे आप यहाँ पे डिसेबिलिटी पे नो पे क्लिक करते हैं तो आपके कई सारे ऑप्शन फिल नहीं होंगे, ठीक है, वो ऑटोमेटिक ब्लैंक हो जाएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे रिलीजियन यानी आपका धर्म चूज करना है कि कौन से धर्म से है, तो हम यहाँ पे हिंदू कर लेते हैं। अब जिस भी धर्म से है वो आप इनमें से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे अल्पसंख्यक है तो आप यहाँ पे यस पे क्लिक कर दीजिएगा, अन्यथा नो पे क्लिक कर देना है। आप अगर एक्स सर्विसमैन है किसी भी कैटेगरी में तो आपको यहाँ पे यस कर देना और उसके डिटेल्स फिल कर देनी है। यहाँ पे नो कर देते हैं। अब यहाँ पे आपको <coughs> are you sure a employee of L I C, अगर आप यहाँ पे एल आई सी के पहले से एम्प्लॉय हैं तो आपको यहाँ पे यस कर देना, अगर नहीं है तो आप नो पे क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आना है। नीचे आपको यहाँ पे स्टेट अपना चूज़ कर लेना है। एग्जामिनेशन का कौन सा स्टेट लेना चाहते हैं तो हम हमारा जो स्टेट हम चूज़ कर लेते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे प्राइमरी एग्जामिनेशन सेंटर है वो चूज़ कर लेना है, कौन से सेंटर पे आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं। तो हमने यहाँ पे हमारा जो एग्ज़ाम सेंटर वो चूज़ कर लेना, वो आप अपने हिसाब से चूज कर लीजिएगा। इसके बाद आपको मेन एग्ज़ाम सेंटर वो आपको यहाँ पे चूज़ कर लेना है, ठीक है। हम राजस्थान ही चूज़ करते हैं और यहाँ पे जयपुर या जोधपुर दो ही सेंटर है तो हम यहाँ पे वापस से जयपुर चूज कर लेते हैं। अब यहाँ पे आपको अपनी जो डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पे आपको फिल कर देनी है, वो वहीं फिलअप करनी है जो आपकी टेंथ की मार्कशीट में हो, ठीक है। यहाँ पर हम फिलअप कर देते हैं। यहाँ पर आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पे शो हो जाएगी। अब यहाँ पे आपको जो जेंडर है वो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, मेल फीमेल या अदर है वो आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे अगर आप जुड़वा भाई या जुड़वा बहन है तो यस कर दीजिएगा, अन्यथा नो पे क्लिक कर दीजिएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे जो मैरिटल स्टेटस है, अनमेरिड मैरिड जो भी है आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद हम अनमेरिड चूज़ कर लेते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे फादर्स नेम आपको फिलअप कर देना है अपने, और यहाँ पे मदर्स नेम आपको यहाँ पे फिलअप करना है। अब यहाँ पे आप मेरिड चूज़ कर लेते हैं तो आपके यहाँ पे स्पॉन्स नेम वाला भी ऑप्शन ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना एड्रेस चूज फिल कर देना है। एड्रेस वहीं फिलअप करना है जहाँ पर वर्तमान में आप स्थायी पते से रह रहे हैं। यहाँ पे आप एड्रेस डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पे फिल कर देना है, स्टेट आपको अपना चूज कर लेना है। इसके बाद पिन कोड आपको यहाँ पे दर्ज कर देना है। अब यहाँ पे आपको अगर सेम प्रोसेस है तो आपको यहाँ पे सेम एड्रेस है आपके परमानेंट एड्रेस और वर्तमान पता, तो आप यहाँ पे चेक मार्क पे क्लिक कर दीजिएगा, ये ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि जीएसटी की जो इनवॉइस है वो किस पते के लिए आप लेना चाहते हैं, तो हम यहाँ पे परमानेंट पते के लिए लेना चाहते हैं, हमारा वही सेम प्रोसेस है। इसके बाद आपको यहाँ पे वैलिडेट your details and कर देना है। यहाँ पर आपके अगर कोई कमी रहेगी वो आपको यहाँ पे शो कर देगा, अगर सही है तो आप यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और आपका यहाँ पे अमाउंट है वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगा कितने की फ़ीस आपकी होगी, आठ सौ छब्बीस रुपये की, ठीक है। अब यहाँ पे आप एजुकेशन डिटेल्स पे आ जाते हैं। तब यहाँ पे आपको एजुकेशन ग्रेजुएशन आपका यहाँ पे सबसे मैंडेटरी है, वो आपको यहाँ पे फिल करना है, ठीक है। आप यहाँ पे कौन सी कैटेगरी से आपने ग्रेजुएशन किए वो सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप यहाँ पे art, science, commerce, agriculture, management, other से किए हैं तो वो भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे आर्ट्स पे चूज कर लिया है। अब यहाँ पे आपने कौन सी डेट को आपने यहाँ पे ये पास किया था वो आपकी मार्कशीट के नीचे फिल करा हुआ आपको मिल जाएगा, ठीक है। वो हम यहाँ पे फिल कर देते हैं। यहाँ पे आपके कितने परसेंट आए वो आपको यहाँ पे फिलअप करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे डिवीज़न आपके यहाँ पे फिल करना है, सेकंड थर्ड पास, हाँ, तो हम यहाँ पे फर्स्ट डिवीज़न से पास हुए हैं। अब यहाँ पे आप पास आपके पास अगर पोस्ट ग्रेजुएशन डिटेल्स है तो आप यहाँ पे फिलअप कर दीजिएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे वर्क एक्सपीरियंस अपना शेयर करना होगा। अगर आपने आपके पास कोई एक्सपीरियंस है या वर्तमान में कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे येस पे क्लिक करना है और यहाँ पे डिटेल्स फिलअप कर देनी है। अगर नहीं कर रहे तो आप यहाँ पे नो कर दीजिएगा, आपसे कोई भी डिटेल्स नहीं पूछा गया, ठीक है। अब यहाँ पे अगर एक्सपीरियंस कितने ईयर्स का है वो आप यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको एड मोर पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको नीचे आना और यहाँ पे लैंग्वेज, सबसे मैनुअली आप कौन सी लैंग्वेज रीड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं और बोल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम यहाँ पे हिंदी और यहाँ पे इंग्लिश टाइप कर देते हैं और तीनों पे चेक मार्क पे क्लिक कर देते हैं। कोई पढ़ सकता है, कोई नहीं पढ़ सकता, वो अपने हिसाब से कर लीजिएगा। इसके बाद आपको वैलिडेट your details पे क्लिक करना है और सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे जो आपके फॉर्म का प्रीव्यू है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आना है। अगर पूरी डिटेल्स आपकी बिल्कुल सही है तो आपको यहाँ पे I agree पे क्लिक कर देना और कंप्लीट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको यस पे ओके पे क्लिक कर देना और आप, आपको इसके बाद भी ओके पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको लेफ्ट थंब इंप्रेशन आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। उसके लिए आपको यहाँ पे गाइडलाइन दी गई है, वो आप एक बार देख सकते हैं। तो हम यहाँ पे थंब इंप्रेशन और हैंड राइटिंग जो डिक्लेरेशन है वो यहाँ पे आपको फिल करना है या ये अपलोड कर देना है। वो किस तरह का होगा वो हम आपको बताते हैं।
यहाँ पे ये जो आपको डिक्लेरेशन दिख रहा है वो आप, आपको हमारे जो डिस्क्रिप्शन है उसमें भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। उसको आपको अपनी हैंड राइटिंग में आपको यहाँ पे कर लेना है और उसको यहाँ पे अपलोड करना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा कोड फिलअप करना और सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब आप जैसे यहाँ पे आप आएंगे तो आपको यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे आपको टोटल पेमेंट दिखा देगा कितना का आपको फिल करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे जो सिक्योरिटी कोड है यानी कैप्चा कोड है वो आपको यहाँ पे फिल कर देना और सबमिट पे क्लिक कर देना है। अब इसके बाद आपको यहाँ पे डेबिट कार्ड, अगर इंटरनेट बैंकिंग किसी भी तरह से आप फिल फॉर्म को पेमेंट करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे कैप्चा कोड, यहाँ पे डेबिट कार्ड सेलेक्ट कर लेते हैं। तो हम यहाँ पे अपने जो पैन कार्ड, जो डेबिट कार्ड के नंबर है वो दर्ज कर देते हैं और कैप यहाँ पे मंथ एक्सपायरी और यहाँ पे सीवी और नाम किसके है तो मेक पेमेंट पे क्लिक कर देते हैं। और यहाँ इसके बाद आपके पास ओटीपी आएगा, वो ओटीपी दर्ज कर देना है और आपका यहाँ पे फॉर्म फिल हो जाएगा। अब वापस से आपको यहाँ पे यहाँ पर आ जाना है और यहाँ पे अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड और कैप्चा कोड डाल के आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है और आपकी जो रिसिप्ट है पेमेंट की और यहाँ पे प्रिंट आउट है फॉर्म का, वो दोनों आपको यहाँ पे निकाल लेने हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।